मैं बनाने जा रही हूँ बचे हुए डोसा का घोल से मसाला इडली, जो बनाना आपको फ्रेंड्स बहुत ही आसान लगेगा। तो मैंने डोसा का रेसिपी डाल दिए है, उसी का घोल जो बच गया है तो उसी से मैंने मसाला इडली तैयार किया है। तो ये देखिए, ये घोल है जो बच गया है। तो यहाँ पर मैंने लिया है इडली का स्टैंड और इसमें ये एक चम्मच इस तरह से डालते जाना है। तो ज़्यादा नहीं डालिएगा दोस्तों, बस एक एक चम्मच इसमें डालना है और हल्के चम्मच इसे इस तरह से फैला दे। पर मैंने जो आलू मसाला रेडी किया था वो बच गया था, तो मैंने इस तरह से इसे टिक्की तैयार कर लिया है। तब इसे घोल के ऊपर से डाल देती हूँ और हल्के हाथों से दाब देना है। ये देखिए, तो इसके ऊपर से अब दोस्तों हल्का हल्का घोल को डालकर कवर कर देना है इस तरह से। ज़्यादा घोल को नहीं डालिएगा, बस हल्का हल्का दाल डालना है और इसे इस तरह से कवर कर देना है। तो ये बिल्कुल रेडी हो गया है और सेम तरीके से और दूसरा स्टैंड में भी आप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पर भी पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो स्टैंड को इसके अंदर डाल देती हूँ और इसे मीडियम गैस पर पंद्रह मिनट तक पकने देती हूँ। तब तक मैं चटनी तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर जार के अंदर मैंने मूंगफली और चना दाल को भूंज कर डाला है। तो आधा कप मैंने मूंगफली, आधा कप मैंने चना दाल दोनों को भूंज लिया था और इसमें मैंने फ्रेश नारियल डाला है। अगर आपके पास फ्रेश नारियल नहीं है तो इसके जगह आप सूखा नारियल भी डाल सकते हैं। और दो मैंने इसमें हरा मिर्च डाला है, थोड़ा सा पानी, और इसे मैंने पीस कर रेडी कर लिया है। तो इसमें मैंने लहसुन नहीं डाला है क्योंकि अभी गर्मी है तो चटनी है जो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है, तो इसलिए मैंने इसमें नहीं डाला है। अगर आप डाल के बनाना चाहते हैं तो इसमें लहसुन डाल सकते हैं। और यहाँ पर पंद्रह मिनट हो गया है। तो ये देखिए इडली भी हमारा बिल्कुल ही रेडी हो गया है दोस्तों। आप इस तरह से चाकू से डालकर चेक कर सकते हैं। तो गैस को मैं बंद कर देती हूँ। और दिखने में जितना ये इडली आपको सॉफ्ट लग रही है दोस्तों, खाने में उतना ही आपको testy ये लगेगा। तभी इसे मैं साइड में रख देती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए तो आसानी से निकल जाएगा। और यहाँ पर मैंने तड़का पैन में एक चम्मच तेल डाला है। इसमें सरसों के दाने, सफ़ेद तिल और लाल मिर्च डाला है। तड़का हमारा रेडी हो गया है। अब मैं चटनी के ऊपर से डाल देती हूँ। यहाँ पर हमारा चटनी है जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो दोस्तों मैंने पिसते वक्त इसमें नमक नहीं डाला था, मैं भूल गई थी। तो अभी मैं ऊपर से नमक डाली हूँ स्वाद के अनुसार और इसे अच्छे से मैं मिला देती हूँ।
तो बिल्कुल हमारा चटनी है जो रेडी हो गया है। तो इसे अभी मैं साइड में रख देती हूँ। और ये चटनी दोस्तों दो दिन भी आप बाहर रख कर खाते हैं तो बिल्कुल भी ये चटनी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि मैंने इसमें लहसुन नहीं डाला। लहसुन डालने से जल्दी ही ख़राब हो जाता है, तो इसीलिए आप भी बिना लहसुन डाले हुए इस चटनी को तैयार कीजिए। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। तो इसे भी साइड में मैंने रख दिया है और यहाँ पर यह बिल्कुल ठंडा हो गया है इडली। तो इसे हल्के चम्मच से इस तरह से घुमाइएगा तो ये आराम से निकल जाता है। ये देखिए, ये आसानी से निकल गया और इसी तरह से सारा मैं निकाल लेती हूँ। यहाँ पर मैंने दोस्तों सर्व किया है चटनी के साथ और ये मसाला इडली है जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो इसे आप चाहे तो अपने मनपसंद चटनी के साथ खाकर देखिए, लेकिन एक बार आप इस तरह से मूंगफली और चना दाल का चटनी है जो तैयार करके और इस इडली के साथ खाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा आपको testy लगेगा दोस्तों, यकीन मानिए। और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से आप घर पर ट्राई कीजिए। तो इसे मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ कि अंदर का दिखने में आपको कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है दोस्तों। ये देखिए, बिल्कुल ही सॉफ्ट, नरम, मुलायम इडली है जो बनकर रेडी हो गया है दोस्तों। ये देखिए, तो इस रेसिपी को एक बार घर पर ज़रूर से ट्राई कीजिए। आप सभी से रिक्वेस्ट है और मुझे भी आगे बढ़ने में आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। करती हूँ दोस्तों कि आज की मेरी रेसिपी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मैं इसी तरह से नई रेसिपी के साथ आप सभी से मिलते रहूँगी।